Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank's YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank की एक और वीडियो में, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं last 6 मंथ की current affairs. ये सेट 1 है, ठीक है। Last 6 मंथ की current affairs आपको मैं एटलीस्ट 1500, ठीक है, 1500 current affairs के क्वेश्चंस करवाऊंगा। ऑल राइट, आज हम लोग इस वीडियो में 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं, ठीक है, current affairs के last 6 मंथ के, वो मैं आपको इन डिटेल इन डेप्थ में समझाने वाला हूं थ्रू MCQs, ठीक है। पहले एमसीक्यू आएगा, फिर उसी टॉपिक को मैं पूरा थॉरली ए टू जेड आपको समझाऊंगा, ठीक है। 15 current affairs टॉपिक्स आप लोग इस वीडियो में समझने वाले हो, ठीक है। तो एंड तक बने रहिए। हमारी डेली की क्लासेस आती है रात को 9 बजे, ठीक। 15 मोस्ट एक्सपेक्टेड जीएस क्वेश्चंस की एक सीरीज़ है जो सभी एग्जाम्स के लिए है। प्लस current affairs आपको पता ही है, ये सेक्शन तो आजकल हर एक एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा क्रूशियल है, ठीक है। और आपको हर एक लेक्चर की पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे Telegram Channel में मिल जाएगी, Shah Knowledge Bank, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा आपका। और current affairs अगर आपको पढ़नी है या फिर शॉर्ट ट्रिक्स रील्स के थ्रू करनी है, जैसे अपने कॉन्स्टिट्यूशन के शेड्यूल्स हो गए, ठीक है, ये सब मैंने विद ट्रिक्स अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं और उसके बाद इंटरनेशनल अपनी बॉडीज़ हैं जो भी हैं, वो सारी मैंने Instagram पे थ्रू रील समझा रखा है, ठीक है। तो आप वो भी हमारे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> बिना टाइम वेस्ट किए चलिए डिस्कस करते हैं। Chenab white water rafting festival started at which state और यूटी? कौन सी स्टेट या यूटी में Chenab white water rafting festival हुआ था? तो ये तो टू द पॉइंट क्वेश्चन है। चेनाब रिवर कहाँ पे है, जिसको इंडस रिवर सिस्टम पता है तो वो अभी के अभी उसने टिक कर दिया होगा। Option A Ladakh, option B Punjab, option C J and K, option D Uttarakhand. तो चलिए थोड़ा विस्तार में देखते हैं इसको, ठीक। तो Chenab white water rafting festival जो है वो स्टार्ट हुआ था Shibnot, that is J and K में स्टार्ट हुआ था। जगह कौन सी थी? शिवनोट। तो ये क्या है, ये प्रमोट कर रहा है एडवेंचर टूरिज्म राउंड को, ठीक है। कहाँ पे? डोडा डिस्ट्रिक्ट में ये कंडक्ट हो रहा है, ठीक है। ये डोडा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने स्टार्ट किया है Chenab white water rafting festival. Alright, तो ये फेस्टिवल किसके अंडर है? That is back to village phase 4, ठीक है, back to village phase 4 याद रखना। और इस फेस्टिवल को इनॉग्रेट किसने किया था ये भी आपको पता होना चाहिए, डिप्टी कमिश्नर ऑफ डोडा, ठीक है। कौन है ये? That is Vishesh Paul Mahajan. और एसएसपी डोडा भी इनके साथ थे, that is Abdul Qayyum at Shibnot J and K, ठीक है। Chenab white water rafting festival, okay, clear हो गई आपको। नेक्स्ट देखिए, India's first aqua park will be set up in which state? India की पहली एक्वा पार्क जो होगी वो कहाँ पे सेटअप की जाएगी? मेघालय में, अरुणाचल प्रदेश में, गोवा में या महाराष्ट्र में?
तो चलिए इसको भी फर्स्ट एक्वा पार्क को थोड़ा डिटेल में देखते हैं कहाँ पे सेटअप होने वाली है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है इन्होंने अप्रूवल अभी एक दिया है एस्टेब्लिशमेंट किसके लिए, एक्वा पार्क के लिए, जो कहाँ पे होगी, तेरिन ज़ीरो, ठीक है, तेरिन जिसको हम लोग ज़ीरो भी बोलते हैं, ये सुबनसिरी डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, सुबनसिरी डिस्ट्रिक्ट में है। सुबनसिरी आपको पता होना चाहिए कहाँ पे ये सुबनसिरी जगह का भी नाम है, सुबनसिरी एक रिवर भी है, ठीक है, ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरी है ये Subansiri. Okay clear, Subansiri district में है ये, that is. और ये पार्क बनेगी कहाँ, तेरिन, तेरिन याद रखना, Terin lower Subansiri district in Arunachal Pradesh. Alright, aqua park, India's first aqua park. Next question देखिए, in which state the first data centre of North India has been established? North India का पहला डेटा सेंटर एस्टेब्लिश हुआ है, ये कहाँ पे हुआ है? यूपी, राजस्थान, उत्तराखंड या फिर हिमाचल प्रदेश? चलिए आंसर डिस्कस करने से पहले थोड़ा इसको, इसकी शनाख्त कर लेते हैं, डिटेल में पढ़ते हैं। तो ये क्लियर हो गया आपको, option A is the answer, Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के सीएम दैट इज योगी आदित्यनाथ, ठीक है, इन्होंने इनोग्रेट किया है इंडिया का first hyper scale data centre Yotta Yotta D one. याद रखना, नाम भी पूछा जा सकता है आपको, Yotta Yotta D one first hyper scale data centre है ये। कहाँ पे हुआ है ये? बिल्ट इन ग्रेटर नोएडा, ठीक है, ग्रेटर नोएडा, ओके, यूपी में आता है Greater Noida, at a cost of five thousand crore rupees, ठीक है। और इस जो अपना जो ये डेटा सेंटर होगा ये कितने एरिया में स्प्रेड हुआ है, that is three lakh square feet area. Okay, clear हो गया आपको ये India's first, North India's first data centre, ठीक है, first hyper scale data centre, Yotta Yotta D one, नाम याद रखिएगा ये। नेक्स्ट देखिए, जमशेद जे ईरानी, ये कौन है जो रिसेंटली अभी पास हुए हैं और किस कंपनी की एमडी थे ये, बताइए। Tata Steel, Larsen and Toubro, ITC limited, Hindalco Industries, बताइए इन चारों में से किसके ये एमडी थे। तो ये आंसर जानने से पहले आपको जमशेद जे ईरानी जी के बारे में कुछ बताते हैं। चलिए, फॉर्मर टाटा स्टील एमडी थे ये, कौन? जमशेद जे ईरानी जी। इनको हम लोग स्टील मैन ऑफ इंडिया भी कहते थे, ठीक है। ये अभी लास्ट मंथ, अभी नवंबर तीन हो गई आज, तो last month that is October, October में ये पास ऑन हुए, दैट इज़ इकतीस अक्टूबर इकतीस दो हज़ार बाईस को, ठीक है। तो ये Tata Steel as a assistant join किया था इन्होंने, फिर उसके बाद ये डायरेक्टर हुए, अब फिर एमडी हुए। जमशेद जे ईरानी जो थे ये मैनेजिंग डायरेक्टर थे टाटा स्टील के। कब बने थे? 1992 में, और इस पोजीशन तक ये कब तक रहे थे? 2021 में, ठीक है। He was awarded the Padma Bhushan, ठीक है, ये पद्मा भूषण अवार्ड से भी नवाजे गए हैं, कब? 2007 में।
ओके, क्लियर। नेक्स्ट देखिए, which of the following has been declared as the national monument. इनमें से कौन सी ये एक नई नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर की गई है, कौन सी है इनमें से? Balidan pillar, Jharkhand war memorial, Lashkar war memorial या फिर मैनगढ़ धाम। ओके, तो चलिए इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। तो ये है हमारे पास option D, that is Mangarh Dham. अभी पीएम जो है हमारे नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने डिक्लेयर किया है मैनगढ़ धाम को, जो कहाँ पे है, बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट इन राजस्थान, इनको as a national monument declare किया गया है। ये एक हिल स्टेशन है, ठीक है, हिल स्टेशन, ऑल राइट, ये हिल स्टेशन है। Here around 1500 Bhils had declared their lives under the leadership of great saint Govind Guru. Okay, ये पॉइंट भी आपने याद रखना है। बट आपको एक चीज़ ये जो याद रखना है, नेशनल मॉन्यूमेंट किसको डिक्लेयर किया है अभी अभी, that is Mangarh. Okay, Mangarh Dham कहाँ पे है ये? Banswara district of Rajasthan. Okay, next देखिए, what is the theme of seventh India water week. India की सेवेंथ वाटर वीक जो था उसकी थीम क्या थी? Water security and sustainable development, sustainable development in equality, water security for sustainable development and equality, water conservation and sustainable development. Theme जानने से पहले चलिए थोड़ा सा सेवेंथ इंडिया वाटर वीक के बारे में जान लेते हैं। हमारी president that is Draupadi Murmu ji, इन्होंने अभी अभी इनॉग्रेट किया है इंडिया का वाटर वीक ग्रेटर नोएडा में, जो कब से कब तक होगा, ये है सेवन्थ एडिशन है हमारा। ये कब से कब होगा? नवंबर फर्स्ट से लेके नवंबर फिफ्थ तक, ठीक है, नवंबर फर्स्ट से लेके नवंबर फिफ्थ 2022, ठीक है, ये पाँच तक चलेगा। इसका एम क्या है? अवेयरनेस जगाना वाटर रिसोर्सेज के लिए, उसकी कंजर्वेशन के लिए और उसकी यूज़ जो है इंटीग्रेटेड मैनर में कैसे की जाए, इसकी अवेयरनेस के लिए ये एक कैंपेन हमने चलाया है, ठीक है। और इसकी थीम क्या है, अब आप आ जाते हैं थीम पे, तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है। ऑप्शन है that is water security for sustainable development and equality. Clear. तो ये था हमारा what water week, okay, India's seventh edition of water week. Next देखिए, who has been given the guard of honour in south block. अभी अभी किसको गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया है साउथ ब्लॉक में? बैतू सिरिंग, चिमी डॉर्जिक, पैम डॉर्जिक, ढेंटुप तेसरिंग। तो इनमें से कौन थे हमारे ये मेहमान? तो ये कौन से थे? Batu Tsering, okay, that is chief operating officer of royal Bhutan Bhutan army, lieutenant general Batu Tsering, okay. इनको हमने गार्ड ऑफ ऑनर दिया है कहाँ? South block, that is in New Delhi. ये यहाँ पे सिक्स डे विजिट है इंडिया में, uh, जो कि अभी chief of defence staff, chief of army staff और vice chief of army staff और डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन से मिलेंगे अभी ये, ठीक है, याद रखना ये। कौन? Batu Tsering, Bhutan, royal Bhutan army के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर हैं ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन एट देखिए, Which state government has signed an MOU, Memorandum of Understanding, with the Credit Guarantee Fund Trust for Micro and Small Enterprises, ठीक है, CGFTMSE, that is okay, under the Ministry of MSME to help the facilitate flow of credit to MSME borrowers. ठीक है, MSME की borrowers की जो है उनके क्रेडिट को फैसिलिटेट फ्लो करने के लिए, उनको हेल्प करने के लिए कौन सी स्टेट ने एमओयू साइन किया है C C F T M S C के साथ? ओके, ओडिशा ने, मेघालय ने, आसाम ने या फिर महाराष्ट्र ने? तो चलिए डिस्कस करते हैं इसको भी इन डी इन डिटेल। ठीक है, option B is the correct answer. Option B में क्या था, तो that is कौन सी स्टेट ने हमारे साथ ये किया है, ये एमओयू साइन करा गया है इसमें। ठीक है, मेघालय की जो गवर्नमेंट है उसने साइन किया है एमओयू किसके साथ, C G F T M S C, that is Credit Guarantee Fund Trust for Micro Small Enterprises. ठीक है, under Ministry of MSME. ठीक, आ, किसके लिए, आ, जो बोरोवर्स हैं एमएसएमई की उनको जो फ्लो है वो फैसिलिटेट करने के लिए। This MOU will strengthen the credit delivery system and facilitate flow of credit to MSME borrowers. ठीक है, क्लियर हो गया, ये मेघालय गवर्नमेंट ने एमओयू साइन किया है। नेक्स्ट देखिए, which edition of the Goa Maritime Symposium has been conducted by the Naval War College at Goa? Naval War College ने ये कौन सा एडिशन गोवा मैरीटाइम सिंपोजियम का अभी कंडक्ट करवाया है? थर्ड, सेकंड, फोर्थ या फिफ्थ? चलिए इसको भी थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। अभी ये फोर्थ एडिशन हुआ है गोवा मैरीटाइम सिंपोजियम का। ठीक है, जो कंडक्ट किसने किया है, नेवल वॉर कॉलेज ने, कहाँ, गोवा में, ये आपको पता होना चाहिए। और इसका थीम क्या था, थीम थी maritime security challenges in the Indian Ocean region converting. Okay, ये याद रखना, थीम थी अपनी गोवा मैरीटाइम सिंपोजियम की क्या, maritime security challenges is is the in the Indian Ocean region converting. Okay, converting common maritime priorities into collaborative mitigation frameworks. Okay, ये थी इनकी थीम। एक बार मैं फिर से बता देता हूं, maritime security challenges in the Indian Ocean region converting common maritime priorities into collaborative mitigation frameworks. ठीक है, ये फोर्थ एडिशन था हमारा सिंपोजियम का जो गोवा में हुआ था, that is Naval War College जो है गोवा में ही है, वहाँ पे कंडक्ट कराया गया था। ओके, तीन आ, इससे पहले के एडिशन गोवा में ही कंडक्ट हुए थे, अब ये ऐसा फोर्थ है।
नेक्स्ट देखिए, strategic conclave has held at Fire Fury Corps in which city. ठीक है, एक स्ट्रेटेजिक कॉन्क्लेव हेल्ड किया गया था फायर एंड फ्यूरी कॉप्स के द्वारा, वो कौन सी सिटी में किया गया था? न्यू दिल्ली, लखनऊ, श्रीनगर या लेह। ओके, तो ये हमारा कहाँ गया था? In Srinagar. Strategic conclave held था, हेल्ड किया गया था श्रीनगर में, किसके द्वारा? फायर एंड फ्यूरी कॉप्स के द्वारा, जिसको प्रिजाइड किया था लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी जी ने, जो जीओसी हैं अभी कहाँ पे? नॉर्दर्न कमांड के। ठीक है, और इसके बाद सीनियर मिलिट्री ऑफिशियल से जो नॉर्दर्न कमांड के वो भी वहाँ पे मौजूद थे, दैट्स इट, उन्होंने भी अटेंड किया था। ठीक, याद रखना ये। और ये कॉन्क्लेव किया क्यों गया था? Held to analyse shifting geopolitical equations in the world in general and our neighbourhood in particular. ठीक है, याद रखना ये लोग, ये कहाँ था? श्रीनगर में किया गया था, किसके द्वारा? फायर एंड फ्यूरी कॉप्स के द्वारा। नेक्स्ट देखिए, which state government has decided to set up a committee for the implementation of uniform civil code in state. ठीक है, कौन सी गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि हम अब एक कमेटी इंप्लीमेंट करेंगे जो यूसीसी है, that is uniform civil code, वो स्टेट में इम्प्लीमेंट हो जाए। तो ये कौन सी स्टेट थी? मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान या कर्नाटका? तो ये थी गुजरात। ओके, गुजरात गवर्नमेंट ने रिसेंटली डिसाइड किया था कि भाई साहब हम लोग क्या करेंगे, अपनी असेंबली इलेक्शन से पहले स्टेट है उसके पहले हम लोग क्या करेंगे, एक कमेटी बिठाएंगे जो यूनिफॉर्म सिविल कोड को इम्प्लीमेंट करने में हमारी मदद करेगी, वो बताएगी भाई साहब कैसे हम कर सकते हैं, वो डिसाइड करवाएगी। ठीक है, और उसके बाद स्टेट कैबिनेट ने इस, इनका जो ये डिसीजन था उसको बिल्कुल प्रपोजल को क्लियर कर दिया था कि हाँ भाई कर सकते हो। ठीक, और उसके बाद ये हाई लेवल कमेटी जो है वो हेड की जाएगी किसके द्वारा? रिटायर्ड हाई कोर्ट जजेस के द्वारा। ठीक है, और ये three three to four member body होगी। ठीक, और ये डिसीजन इन्होंने किसके द्वारा लिया गया है, कौन सी विजन है इनका? That is vision of एक भारत श्रेष्ठ भारत। ठीक है, एक भारत श्रेष्ठ भारत का जो इनका विजन है ये उसके तहत ये यूनिफॉर्म सिविल कोड इंप्लीमेंट करना चाह रहे हैं अपनी स्टेट में, that is in Gujarat. Alright, next question, Ministry of Electronics and IT has approved the setting up of greenfield electronics manufacturing cluster. याद रखना, greenfield electronics manufacturing cluster in Ran Ranjangaon. Okay, Ranjangaon at of which state? Ranjangaon कहाँ पे है? That is in Pune. Okay, Ranjangaon is in Pune, तो पुणे कहाँ पे है? That is in Maharashtra. तो ऑप्शन ए हमारे पास आ गया करेक्ट। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा विस्तार में देख लेते हैं। ये अभी मैंने आपको बताया कहाँ पे सेटअप की जाएगी, that is in Pune, Maharashtra में। ठीक है, ये क्लस्टर का फेज थर्ड होगा।
ठीक, महाराष्ट्र में की जाएगा सेटअप। दैट इज़ प्रोजेक्ट की कॉस्ट कितनी होगी? 492.85 करोड़, मतलब मोटा मोटा आप देख लो तो चार सौ तिरानवे, फोर नाइन्टी थ्री करोड़ की ये ये प्रोजेक्ट है, ठीक है। और ये कैटलाइज की जाएगी इन्वेस्टमेंट कितनी? 2000 करोड़ की, ठीक है, 2000 करोड़ की नियर फ्यूचर में, जो कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा ओवर 5000 लोगों का। ओके, 5000 लोगों का ये एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा। और इनका मेन प्लान क्या है कि बूस्ट करना इलेक्ट्रॉनिक और आईटी सेक्शन को, ठीक है। आईटी जो डिपार्टमेंट है हमारा, जो इलेक्ट्रॉनिक मिनिस्ट्री है, उन्होंने ये बोला गया कि हम लोग इसको बूस्ट करेंगे ताकि ये फ्यूचर में जाके 1000 करोड़ तक का semi Semicon India future design programme को आ, आगे और बिल्ड कर सकें और ऐसे ही स्टार्टअप्स को सहारा दें, ठीक है। तो ये किस कहाँ पे हुआ है ये start? That is in clear हो गया, Pune. Okay, who has won the Mexican Formula One Grand Prix 2022? ठीक है, Formula One Mexican Formula One Grand Prix 2022 किसने जीता है? Lewis Hamilton, Sebastian Vettel, Michael Schumacher, Max Verstappen. तो ये हैं हमारे मैक्स वर्स्टेपन। ओके, याद रखना मैक्स वर्स्टेपन ने ये जीता था। रेड बुल ड्राइवर हैं ये, Red Bull driver Max Verstappen जो थे, इन्होंने फिनिश किया फर्स्ट प्लेस पे, कहाँ, कौन सा? मैक्सिकन ग्रैंड प्रिक्स 2022, ठीक है। और ये रिकॉर्ड इन्होंने सेट किया है fourteenth win of the session, इस सेशन का फोर्टीन्थ विन है ये। और मर्सिडीज लुइस हैमिल्टन जो ऑप्शन ए था आपका, वो रेड बुल के सेर्जियो पेरेस फिनिश किया उन्होंने सेकंड, और थर्ड थे कौन? रेड बुल के सेर्जियो। सेकंड आए हैं हैमिल्टन, लेविस हैमिल्टन, और थर्ड आए हैं अपने सेर्जियो पेरेस। पहले तीन आपको पता होना चाहिए। फर्स्ट कौन है? मैक्स वर्स्टेपन, ओके, सेकंड कौन है? लेविस हैमिल्टन, थर्ड कौन है? Sergio Perez. Okay, next question देखिए, which edition of Indian Mozambique Tanzania trilateral exercise I M T trilat conducted at Dar es Salaam Tanzania? कौन सा एडिशन था ये जो इंडियन मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है between India, Mozambique and Tanzania? I M T trilat, ये एक ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है क्योंकि इसमें तीन कंट्रीज कंक्लूडेड हैं। तो ये कौन सा एडिशन था? फर्स्ट था, सेकंड था, थर्ड था या फोर्थ था? ये अग्निवीर वाला अगर कोई देख रहा है तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्सरसाइजेज आपको याद करके जानी है, ठीक है। तो ये फर्स्ट एडिशन था, ठीक है, ये फर्स्ट एडिशन था इंडिया, मोजाम्बिक और तंजानिया ट्राइलेटरल एक्सरसाइज की जो दार एस सलाम दैट इज़ तंजानिया में अभी हुई है। इंडियन नेवी ने इंडिया को रिप्रेजेंट किया था, ठीक है, by guided missile frigate, okay, INC Tarkash, Chetak helicopter and Marco special force, ये इंडिया की तरफ से थे, ठीक है, तंजानिया में गए थे। तो ये मेन इस एक्सरसाइज का ऑब्जेक्टिव क्या था, तो इसके तीन ब्रॉड ऑब्जेक्टिव थे। एक, capability development to address common threats through training and sharing the best practices. देखो तीन कंट्रीज़ हैं, तीनों अगर अपने वेपन्स भी एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे, एक्सरसाइज शेयर करेंगे, तो कल को अगर वॉर हो जाती है तो ऐसा तो नहीं है ना तंजानिया वाला जो जो मोज़म्बिक वाला है उनको हमारे इंडियन अगर हम बोलेंगे भाई हमारी हेल्प करो, या वो बोलेंगे उनकी हम हेल्प करें, तो कैसे करेंगे, हमें पता ही नहीं होगा भाई साहब उनका वॉर का जो तरीका है वो कैसी है, टैक्टिस कैसी हैं, ठीक है ना, ट्रेनिंग कैसी है और बेस्ट प्रैक्टिसेस कैसे शेयर करेंगे हम एक दूसरे के, तो that is through these exercises. तो इसीलिए हम लोग ये एक्सरसाइज करते हैं। और और क्या है, दैट इज़ इन्हेंसिंग इंटरऑपरेबिलिटी, ठीक है, ऑपरेशन कैसे करते हैं ये अंदर ही अंदर, इनको भी हम इन्हेंस कर सकें साथ मिलके। स्ट्रेंथनिंग मैरीटाइम कोऑपरेशन, ओके, ताकि हम जो मैरीटाइम में आ, समुद्र के ऊपर तट रक्षक जो एरियाज़ हैं वहाँ पे एक दूसरे की कोऑपरेशन को स्ट्रेंथन कर सकें। ये एक्सरसाइज का ब्रॉड ऑब्जेक्टिव है तीन। Next question, which state, okay, Ranipur tiger reserve has become the fifty third tiger reserve in India? कौन सी स्टेट में है ये रानीपुर टाइगर रिजर्व, कौन सी स्टेट में है ये आपसे पूछा गया है, जिस स्टेट में fifty third tiger reserve in India में हो गए हैं। कर्नाटका, गुजरात, उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश। तो चलिए डिटेल में देखते हैं। Ranipur tiger reserve is in Uttar Pradesh, ठीक है, यूपी में है ये, ठीक है, और ये fifty third tiger reserve of India है। यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्टर भूपेंद्र यादव जी ने ये कहा है अभी रिसेंटली न्यूज़ में। रानीपुर टाइगर रिजर्व, ठीक है, याद रखना है कहाँ पे है, उत्तर प्रदेश में है। ये fifty third tiger reserve of India है, ठीक है। और ये रानीपुर टाइगर रिजर्व जो है ये चित्रकूट चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट जो है यूपी में, वहाँ पे है ये, ठीक है। और फोर्थ टाइगर रिजर्व है आ, इन उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश का ये फोर्थ टाइगर रिजर्व बना है। पहले तीन थे, तीन कौन कौन से थे, धुंधवा, पीलीभीत और अमनगढ़, ये तीन पहले से थे। प्रोजेक्ट टाइगर कब हमने शुरू किया था इंडिया में, that is in 1973। Okay, total tiger reserve in India कितने हो गए हैं अभी ये लेटेस्ट बनाए तो that is 53। Royal Bengal tiger is the national animal of India. तो ये थी कुछ टाइगर्स से रिलेटेड इंफॉर्मेशन। होप सो आपको ये पंद्रह टॉपिक्स जो थे अच्छे से समझ आए होंगे और ये एमसीक्यूज़ भी आपके दिमाग में बैठ चुके होंगे। ऐसे ही आपके एग्जाम्स में current affairs के एमसीक्यूज़ पूछे जाते हैं। अगली सीरीज़ में मैं कोशिश करूंगा कि आपके जो jkpsc और jkssb के स्टूडेंट्स हैं, एस्पिरेंट्स हैं, उनके लिए मैक्सिमम क्वेश्चंस में जे एंड के से रिलेटेड लाऊं। इसमें भी हमारे पंद्रह में से तीन चार क्वेश्चंस जे एंड के से रिलेटेड थे, जो <clears throat> जो आपने इन डेप्थ आपने पहले देखा था, आपने चेनाब वाटर राफ्टिंग वाला, ठीक है, और ये सब अपना पूरी डिटेल में देखा, वो भी अपने जे एंड के में ही हुआ था। और उसके बाद हमने देखा क्या श्रीनगर में क्या फायर एंड फ्यूरी जो एक स्ट्रेटेजिक कॉन्क्लेव हुआ था उसके बारे में भी हमने देखा। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। ये था हमारा set one of current affairs. ऐसे ही मैं आपके लिए डेली जीएस और current affairs की वीडियोस लाता हूँ। अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर पसंद ना आई हो तो डिसलाइक करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Till then, God bless you, keep learning, keep sharing.